में राजस्री भरवाडा स्री रसोई में आपका स्वागत करती हूँ आज में आपको दालवड़े सिखाने जा रही हूँ इसे हम वेजेटेबल वड़े भी बोल सकते है और इसे दाल वड़े भी बोल सकते है दाल वड़ा बनाने के लिए हमने चने की दाल ली है बारिक कटे हुई हरी धनिया ली है बारिक कटे हुई पत्ता गोबी ली है बारिक कटे हुई सिम्ला मिर्च ली है बारिक कटी हुए पालक ली है और अदरक मिर्च है और क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने चावल का आटा लिया है सबसे पहले हम ये चने की डाल को एक मिक्सी के जार के अंदर ले लेंगे उसके अंदर हम अदरक मिर्च बारिक कटे हुए डाल देंगे और इसे आप हम पीस लेंगे, एकदम बारिक नहीं पीसना है, थोड़ा सा हम रफली पीसेंगे इसे, अब ये मैंने इसे दाल को पीसी है रफली, अब मैं इसे एक बाउल के अंदर ले लूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के मैं पूरा इसमें ले लेती हूँ, मैंने पीसने के टैम पे पाली नहीं डाला था, आप अगर उसमें एक से दो चमश पानी डालेंगे, तो आपकी बेटर की कंसिस्टनसी इस टैप की थिक हो जाएंगी, अब इसके अंदर हम सारे वेजेटेबल्स डाल देंगे, मैंने बारीक कटी हुई हरी धन्या डाल दी है, बारीक कटी हुई पत्ता गोबी डाली है, बारीक कटी हुई सिमला में इस डाली है मैंने, और बारीक कटी हुई पालक, अब इसके अंदर मैंने 1 टीस्पून नमक डाला है 1 फॉर टीस्पून हल्दी 1 टीस्पून लाग मिर्च पाउडर 1 टीस्पून या तो हाफ टीस्पून आप अजवाइन ले सकते हैं अगर आपको अजवाइन की जगत तील लेना है तो आप तील भी ले सकते हैं अब इन सारी चीजों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे अब इसे हम 5 मिनट तक इस तरह से रहने देंगे और तब तक हम तेल गरम करने के लिए रख देंगे ये मिक्स करके ऐसे रखने से इसके अंदर जो सबजीयों का पानी है वो निकलेंगा बाद में हम उसे बाइंडिंग के लिए चावल का आटा डालेंगे इस तरह से हमने अच्छे से मसल के इसे पांच मिनट के लिए रख देना है अब हम इसके अंदर पिंचोप सोडा डालेंगे और अब हम इसके अंदर चावल का आटा डालेंगे दो से तीन चम्मच कभी आपका ये बेटर ज्यादा मोस्चर लग रहा है ज्यादा इसके अंदर लग रहा है कि ये डीला है तो आप इसमें एकाच चम्मच ज्यादा भी चावल का आटा एड़ कर सकते हैं अब भी इसके इसे छोटे-छोटे बॉल बनाके इसे हम गरम टेल में फ्राइ करेंगे अब इसे हम पलत के दूसरी साइट से थोड़ा होने देंगे हमें यह कच्चे पके ही तल के निकाल लेना है बस हमने हलका सा इसका कलर चेंज होगा तो हम इसे निकाल लेंगे इस तरह से हम सारे वड़े तल लेंगे यह वड़े का बेटर जब हम सबजे डालते हैं उसके बाद हमें बहुत देर के लिए नहीं रखना है आप इसे इस तरह से कच्चे पके वड़े बनाके रख सकते हैं और जब आपके गेस्ट आई तब इसे आप सेकेंड बार तल के दे सकते हैं पर अगर आप सबजी डालते हो फिर आप वो बेटर को वैसे ही रहने दोगे तो उसमें सबजी और पानी छोड़ने लगेंगे जिनसे आपका बेटर बहुत धीला हो जाएंगा तो फिर आपके वड़े इस तरह से अच्छे सेप में नहीं बनेंगे इस खारण हमने जैसे ही सबजी डाली उसके बाद 3-4 मिनट रखने के बाद थोड़ा सा मोस्चर निकलता है फिर हम उसमें चावल का आटा एड़ कर देते हैं अब यह हमने बागी के बच्चे हुए वड़े भी तल लिए अब हम इसे थोड़े ठंड़े होने देंगे बाद में आगे का प्रोसेस करेंगे मर permitted है घण्डा होने के बाद 5-10 मिनट के बाद इसे आप toe में लेके हलके हलके प्रेष करके इस तरह से वड़े का चप्टे बड़े बना लीजिये जहरा सा थंडा होने के बाद आप इसे करिए नहीं तो इसकी भाप से हाफ के हाथ में चटके लग जाएंगे जलने के चांसे से इसके लिए आप उसे धलका सा थंडा होने के बाद में ये वाला प्रोसेस करिए और दबाने के टाइम पे भी हलके हाथ से दबाईए नहीं तो इ अब गरं तेल के अंदर इसे डालेंगे क्योंकि धीमा तेल रहा और हम इसे डालेंगे तो यह हमारे वड़े ओली हो जाएंगे इसके लिए ऐकड़म गरं तेल होने दिना बाद में उसमें यह वड़े हम डालेंगे आप इस तरह से इतना बना के आप रख सकते हैं जब आपको किसी को सर्विंग करना है तब आप फटा-फट तलके उसे दे सकते हैं अब आप इसको इस तरह से दोनों तरफ से पलट कर एकदम क्रिस्पी कर लीजे और फिर आप इसे गर्मा-गरम सर्व करें आप इसके अंदर प्याज और लेसन दोनों डाल सकते हैं ये एजे जैन भी आप विदाउट प्याज लेसन भी सर्व कर सकते हैं और इसमें आगर आप लोग प्याज लेसन डालेंगे तो इसका टेस्ट और भी बहुत अच्छा आएगा तो आप इसे इस तरह से प्याज लेसन डालके भी सर्व कर सकते हैं और ये एक बार चलना हो गया है इसके लिए सेकेंड बार में ये फटाफट क्रिस्पी होते हैं तो इसे बहुत देर तक आपको आईल में रखने की जर्रत नहीं है बस एक से दो मिनट में ये तुरंत क्रिस्पी हो जाते हैं ये हमारे वड़े तयार हो गए है 向 इसे हम सर्दिंग प्लेत में लेंगे इस वड़े को मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है आप इसी ग्रीन चटनी के साथ इंली की चटनी के साथ नहीं हो आप मेरे चैनल को लाइब और सब्सक्राइब करिए Thank you